सो हेलो बच्चों, सबसे पहले तो आप सभी को एक छोटी सी बात आज जो मुझे बतानी है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने मुझसे बोला था कि सर आप जो भी चैप्टर पढ़ाते हैं उनका ये जो रेजोल्यूशन है ना, मतलब जो क्वालिटी है वो मैं अच्छे से नहीं दिखता है। तो आइए आज मैं सबसे पहले सारे बच्चों को मैं एक छोटा सा प्रोसीजर दिखा दूं जहां से आपको थोड़ी सी हेल्प मिलेगी। कोई भी वीडियोस देखने से पहले उसकी क्वालिटी थोड़ी अच्छी हो। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए सारी चीज़ें मैं बिल्कुल प्रोसीजर बेसिस पे चल रहा हूँ। हमने यहाँ से, आप सभी बच्चों को देख रहा होगा, हमने यहाँ से ऑन किया यूट्यूब, ठीक है। अच्छा, यूट्यूब पे फिर हमने क्या किया, अभी मैं आपको दिखाता हूँ सारे बच्चों को। थोड़ा सा मैं यहाँ से खिसक जाता हूँ भाई, क्योंकि यूट्यूब पे जब तक हम अपना ए एस के सर chemistry हमने टाइप किया सपोज़, ठीक है। तो एंड थैंक यू इतने सारे सब्सक्राइबर्स लाने के लिए यार। सपोज़ हमें uh, देखना है केमिकल इक्वेशंस एंड रिएक्शंस, ये वीडियो हमने यहाँ से टैप किया। मे बी अभी हो सकता है किसी बच्चों को ये वीडियो सही से ना दिख रहा हो, मैं ऐसे बोल रहा हूँ, किसी बच्चों को वीडियो अगर सही से नहीं दिख रही है तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप टैप करेंगे, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, सारे बच्चों को दिख रहा होगा, ये सेक्शन है, ठीक है। मैं सारे बच्चों को बता दूँ, ये एक सेक्शन है जो डबल डॉट करके बना हुआ है। आपको क्या करना है, इस डबल डॉट मतलब ट्रिपल डॉट पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। As soon as you have clicked, आपको दिखेगा बेटा यहाँ पे एक क्वालिटी करके आपको दिखेगा। तो ये अगर बाय डिफ़ॉल्ट हो सकता है ऑटो पे हो, तो पहले मेरी बात सुनिए, आपको ऑटो पे नहीं रहने देना है। आपको क्या करना है बेटा, यहाँ से चेंज करना है। तो क्वालिटी पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है। मैंने यहाँ पे क्लिक किया, ठीक है। जैसे ही मैंने क्लिक किया, आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे हैं। ऑटो दिख रहे हैं, हायर पिक्चर क्वालिटी दिख रहे हैं, डेटा सेवर दिख रहे हैं, एडवांस दिख रहे हैं। तो मैं आप सभी बच्चों को सजेस्ट करूँगा, please click on advanced option. आपने एडवांस पे क्लिक किया, जैसे ही आप एडवांस पे क्लिक करेंगे तो बहुत सारे ऑप्शन दिखाएंगे। ये देखिए आपको सारे दिखा रहे हैं, one forty four pixel, two forty pixel, three sixty pixel, four eighty pixel. तो आप सभी बच्चों को सजेस्ट करूंगा please click on seven twenty pixel. As soon as you have click seven twenty pixel, अब आपको होगा क्या, मैं आपको बता दूं, सेवन ट्वेंटी पिक्सल जैसे ही आप क्लिक करेंगे, apply to your current video करके दिखा रहा है। आप चेक कीजिए कि क्या आप पे सच में, अब देखिए क्वालिटी आप पे यहाँ पे दिखाने लगा। यहाँ पे अगर आप ऑब्जर्व कर रहे होंगे बच्चों तो क्वालिटी देखिए सेवन ट्वेंटी पिक्सल दिखाने लगा, बहुत अच्छा है। तो हम फिर से क्या करते हैं, क्वालिटी पे ही क्लिक करते हैं। हमने क्वालिटी पे फिर से क्लिक किया। अब सेवन ट्वेंटी पिक्सल के साथ साथ हम चाह रहे हैं अच्छी क्वालिटी हो, so you just clicked on higher picture quality. सारे बच्चों को दिख रहा होगा हायर पिक्चर क्वालिटी, तो हमने यहाँ पे क्लिक कर दिया क्या, हायर पिक्चर क्वालिटी। जैसे ही हमने क्लिक किया ना हायर पिक्चर क्वालिटी, अब जो हमारी वीडियोस होंगी, एक बार प्ले करके देख भी लेते हैं, उसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी होगी, ठीक है। एक बार चेक कर सकते हैं। ओके, ये हायर पिक्चर क्वालिटी 360 पिक्सल पे ही आ गया है फिर से, मे बी कुछ प्रॉब्लम हो गया इसमें। हम फिर से जाते हैं यहाँ पे और इसको हम लोग कर लेते हैं कितना, seven twenty pixel, just a second. वैसे तो ये थ्री सिक्सटी पिक्सल पे भी अच्छा आने लगा है, बट कोई बात नहीं, हम सेवन ट्वेंटी पिक्सल कर लेते हैं तो और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। आपको दिख रहा होगा सब कुछ प्रॉपर दिख रहा है। So hopefully it will help you a lot. ठीक है, वीडियोस के थ्रू मैंने आपको समझा दिया। अब मैं छोटा सा काम करने वाला हूँ कि मैं इस पर क्लिक करने वाला हूँ, जो आपको टॉपिक पढ़ाना है मैं उसी को पढ़ाने जा रहा हूँ, that is chemical reaction and equation. मैंने आप सभी बच्चों को प्रॉमिस भी किया था कि आज जो टॉपिक मैं आपको बताऊँगा that must be relate with S Chand. ये एस चांद की बुक है और मैं यहाँ से आपको कोशिश करूँगा कि एक एक छोटे छोटे जितने भी पॉइंट्स हो सकते हैं वो सारी चीज़ें आपको समझाऊँ। तो शायद आपको दिख रहा होगा, सबसे पहला टर्म दिया हुआ है CHEMICAL REACTION ही, डेफिनेशन में ही आपको बताना है पहले भैया CHEMICAL REACTION क्या होता है। मैं आपको खुद ये बात बोल रहा हूँ कि कोई भी ऐसा रिएक्शन, कोई भी ऐसा प्रोसेस जिसमें आपको ये बात पता चले कि नए सब्सटेंस बन रहे हैं, कैसे बन रहे हैं, नया सब्सटेंस बन रहे हैं along with its new properties, अपनी नई प्रॉपर्टीज़ के साथ, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे बच्चों, CHEMICAL REACTIONS। अब जैसे बहुत सारे एग्जांपल्स आपके बुक में दिए भी हुए हैं, लेकिन मैं आपको एक छोटा सा बात बता रहा हूँ। जैसे मान लो एक हमारे पास मॉलिक्यूल था ए ए और एक मॉलिक्यूल्स था बी और बी, ये दोनों मिले और ए बी बन गया। तो सवाल सारे बच्चों के भी दिमाग में भी आता होगा कि सर ये बने कैसे, तो पहले इनके बॉन्ड हो जाते हैं ब्रेक, इनके बॉन्ड जब तक टूटेंगे नहीं, आप खुद सोचिए क्या ये बना पाएंगे नए बॉन्ड, नहीं। तो पहले बॉन्ड इनके टूटते हैं, बॉन्ड टूटने के बाद नए बॉन्ड के फॉर्मेशन होते हैं। यही चीज़ें यहाँ पे लिखी भी हुई है। लिखा हुआ है during chemical reactions are rearrangement of atoms takes place between the reacting substance to form a new substance. ये कैसे होगा, chemical reactions involving breaking of old chemical bond. देखिए हमने भी आपको यही बात बोला ना कि भैया पुराने बॉन्ड टूटेंगे तभी तो नए बनेंगे। सो होपफुली इतनी चीज़ें तो मुझे लगता है सारे बच्चों को समझ में आ रही होंगी। ठीक है, अच्छा अब हम एक छोटा सा काम करते हैं, अभी के लिए मैं कर लेता हूँ इंटरनेट ऑफ, क्योंकि बहुत सारे मैसेजेस फिर आने लगते हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, केमिकल रिएक्शंस के टाइम में होता क्या, एटम, ठीक है, एक एलिमेंट का याद रखिएगा दूसरे एलिमेंट में चेंज नहीं होगा। अब ऐसा नहीं कि हाइड्रोजन आपने लिया, हाइड्रोजन को आप आ, कार्बन बना देंगे और कार्बन हाइड्रोजन और क्लोरीन रिएक्ट करके कार्बन क्लोराइड बन जाएगा, ऐसा पॉसिबल नहीं। हाइड्रोजन रहेगा उसमें भी, ठीक है, सिर्फ रीअरेंजमेंट हो सकता है। तो ये टर्म्स यहाँ पे लिखे हुए हैं कि केमिकल रिएक्शंस का जब रिएक्शन हो रहा होगा तो एटम जो है एक एलिमेंट का, अरे यार, एटम जो है एक एलिमेंट का वो चेंज नहीं होता है, ठीक है, वो सिर्फ उनमें क्या होता है, रीअरेंजमेंट होता है, ठीक है। तो अब हमको दो चीज़ें पढ़नी है, जैसे एरो आप बनाते होगे तो आपको याद होगा, जस्ट सेकेंड, आप एरो बनाते होगे तो इधर लिखते होगे कोई ए प्लस बी B gives C plus D. तो याद रखिएगा एरो के इधर वाले को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों, रिएक्टेंट, और जो बन जाता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट। डेफिनेशन मैंने आपको जो नोट्स में बताया था, एक और नया डेफिनेशन भी सुन लीजिए, आप ही लोगों के लिए अच्छा है। क्या डेफिनेशन सुन सकते हैं रिएक्टेंट की? एक और नई डेफिनेशन क्या है कि ऐसे सब्सटेंस जो पार्टिसिपेट करते हैं CHEMICAL REACTION से, which takes part in a chemical reaction, नीचे वाला नहीं है ऊपर वाला है, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, रिएक्टेंट। अच्छा, जो नया सब्सटेंस बन जाए, द न्यू सब्सटेंस प्रोड्यूस्ड, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे बच्चों, प्रोडक्ट। ठीक है, होपफुली इतनी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। अब एक CHEMICAL REACTIONS में एक रिएक्टेंट प्रोडक्ट में बनता है तो प्रोडक्ट की बिल्कुल नई प्रॉपर्टी होती है। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल हम यहीं पे ले लेते हैं मैग्नीशियम का, ठीक है। मैग्नीशियम को हम एयर में बर्न करते हैं, वो बन जाता है मैग्नीशियम ऑक्साइड वाइट पाउडर, ठीक है। तो जब ये नए फॉर्म में चेंज हो गया तो ये भी एक तरह का क्या है, CHEMICAL REACTION. अब आपको एक छोटी सी बात जो इसमें पढ़नी है, जो बोर्ड में पूछा हुआ है दो तीन बार, मैं आपको समझाना भी चाहूँगा कि before burning in air magnesium ribbon को क्या किया जाता है बच्चों, क्लीन किया जाता है, ठीक है। अब वो क्लीन कैसे, एक सैंड पेपर से उसको क्या करते हैं हम लोग, रब करते हैं। सवाल ये कि क्यों रब करते हैं, तो क्योंकि देखिए मैग्नीशियम का जो स्टार्टिंग का होता है ना सब्सटेंस, उसके ऊपर एक लेयर बन जाती है, किसकी, मैग्नीशियम ऑक्साइड की। अगर मैग्नीशियम ऑक्साइड की लेयर बन जा रही है, आप खुद सारे बच्चे सोचिए, दिमाग लगा के सोचिए, तो क्या मैग्नीशियम बर्न हो पाएगा अंदर वाला? कभी नहीं, वो तो बर्न ही नहीं हो पाएगा ना। ऊपर वाला लेयर जब ऑक्साइड का तो कहाँ से बर्न कर पाओगे, पहले वो वाला कुछ ना कुछ बनेगा, उसके बाद नीचे वाला बनेगा ना। तो इसीलिए ऊपर वाले को हम क्या कर देते हैं बच्चों, ऊपर वाले को हम यहाँ से रिमूव कर देते हैं, ठीक है। इतनी बातें सारे बच्चों को समझ में आ रही हैं। मैं अंधेरा हो गया हूँ बिल्कुल, मैं दिख ही नहीं रहा हूँ, हाँ हाँ चलिए अभी दिख रहा हूँ, अच्छी बात है। तो इतनी बातें शायद आप सारे बच्चों को समझ में आ गई। देखिए यहाँ पे लिखा भी है कि जब आप इसको बर्न करेंगे तो डैजलिंग वाइट लाइट निकलेगा जब बर्न होगा मैग्नीशियम। इसीलिए आप सभी बच्चों को सजेस्ट भी किया था कि जब आप इसको बर्न कीजिए तो प्लीज़ एकदम पास से मत बर्न कीजिए, आँखों पे आपके इफेक्ट भी पड़ सकता है, ठीक है। ये सारे एक्सपेरिमेंट देखिए जो मैं अभी बोला हूँ ना, वो पूरा एक्सपेरिमेंट यहाँ पे किया है कि भैया दो सेंटीमीटर क्या ले लिया है, यहाँ पे मैग्नीशियम का रिबन ले लिया है, फिर उसको बर्न किया है, मतलब टोंग से पकड़ा हुआ है। अब टोंग से नहीं पकड़ेंगे हाथ ही जल जाएगा ना, तो टोंग से पकड़ के इसको क्या किया है, बर्न किया है, ठीक है। ये बातें आई थिंक सारे बच्चों को समझ में आ रही होंगी। ओ भाई साहब, हेलो भाई साहब, hello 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 hello, मैं आपको दिख रहा हूँ क्या? ओके, तो थोड़ा सा वो मैं चेक कर रहा था बस खाली कि क्या मेरा कैमरा काम तो नहीं कर रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं दिक्कत हो गया, ठीक है। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि इस CHEMICAL REACTIONS के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं। देखिए CHEMICAL REACTION जनरली जो कैरीड होता है, इसमें जो परफॉर्म होता है, वो हम सारे बच्चों को पता होना चाहिए कि और कहाँ कहाँ पे आप CHEMICAL REACTION देखते हो। रियलिटी बताऊँ तो आप खाना खाते हो ना, तो उस वक्त भी खाना खाते पेट में जाए जो भी काम होता है वो भी CHEMICAL REACTION ही है, ठीक है। इवन ग्रेप्स का फर्मेंटेशन होना वो भी एक है CHEMICAL REACTION. आयरन पे जंग लग जाना वो भी एक CHEMICAL REACTION है। अगर मैं बात करूँ फलों का पकना भी, ठीक है, वो भी एक तरह का CHEMICAL REACTION है, ठीक है। आप सारे बच्चे ये चीज़ें नोटिस कीजिएगा कि ये सारे के सारे क्या है, CHEMICAL REACTION. इवन दूध का कर्ड बन जाना तो वो भी एक क्या है, CHEMICAL REACTION है। तो ये बातें हम सभी बच्चों को पता होनी चाहिए, ठीक है। अगर नहीं पता है तो प्लीज़ आप ये चीज़ें नोट कीजिए कि CHEMICAL REACTIONS कहाँ कहाँ हो सकते हैं, हमें कैसे पता चलेगा कि भैया यहाँ CHEMICAL REACTION हो रहा है, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ CHEMICAL REACTION. मैं सारे बच्चों को बता दूं कि भैया जब भी हम बात करते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ CHEMICAL REACTIONS की, तो याद रखिएगा कैरेक्टरिस्टिक्स का मतलब होता है उनकी क्वालिटीज़, ठीक है, कैसे हम पहचानेंगे। तो देखिए कैरेक्टरिस्टिक्स का मतलब यहाँ पे एकदम शुद्ध हिंदी तो मुझे एग्जैक्टली नहीं पता है, बट <laughs> मैंने जितनी कोशिश की आपको समझाने की वो यही है कि हमें ये कैसे पता चलने वाला है कि भैया इसमें CHEMICAL REACTIONS हो रहे हैं। तो कुछ अच्छाइयाँ हैं कि देख के पहचान सकते हैं भैया कि हाँ यहाँ से CHEMICAL REACTION हो रहा होगा। तो वो कौन कौन सी अच्छाइयाँ हैं भैया देख के हम पहचान सकते हैं कि अगर मान लो कहीं से एवोल्यूशन ऑफ गैस हो रहा है वो भी केमी-, CHEMICAL REACTION है। मान लो एवोल्यूशन ऑफ गैस नहीं हुआ, फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट हो गया, वो भी CHEMICAL REACTION है। अच्छा वो भी नहीं हुआ, कलर चेंज हो गया तो भी CHEMICAL REACTION है। वो भी नहीं हुआ, टेम्परेचर बदलने लगा तो भी CHEMICAL REACTION है। स्टेट बदल गया, मतलब सॉलिड से लिक्विड या लिक्विड से गैस हो गया, तो वो भी क्या है बच्चों, CHEMICAL REACTION, ठीक है। अब सबसे पहला एग्जाम्पल हमको जो दिया हुआ है हमारे बुक में एवोल्यूशन ऑफ गैस का बताइए। तो देखिए यहाँ पे एक जो नीचे दिख रहा है ना ग्रैनुलेटेड जिंक नीचे रख दिया गया, ठीक है, ऊपर से सल्फ्यूरिक एसिड कुछ अमाउंट में गिराया गया। जैसे ही गिराते हैं ना, मैं आपको क्लियर कर दूं, यहाँ से कुछ गैसेस निकलते हैं, बहुत सारे गैसेस निकलते हैं जो ऊपर की तरफ जाते हैं, ठीक है। तो वो गैसेस कौन से होते हैं, वो होते हैं हाइड्रोजन गैस, वो तो पॉप्स एंड बूम बूम करके निकलते हैं, ठीक है। <laughs> तो ये क्या है, ये है हमारा बेटा एवोल्यूशन ऑफ गैस का एक एग्जाम्पल। ऐसा नहीं कि सिर्फ आप उसी पे एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, आप अगर डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड का रिएक्शन मैग्नीशियम के साथ भी कराएंगे तब भी आपको पता चलेगा कि भैया वहाँ से हाइड्रोजन गैस निकलता हुआ आपको ऑब्जर्व होगा। लेकिन कैसे पहचानेंगे, देखो पहचानने के लिए तो मैं आपको सिर्फ एक छोटा सा सजेशन दे रहा हूँ, परेशान होने की बात ही नहीं है। पहचानने के लिए तो भैया आप सिर्फ एक ऑब्जर्वेशन देखो कि अरे भैया यहाँ कुछ बबल्स जैसे निकल रहे हैं तो भी CHEMICAL REACTION हो रहा है ना, समझो बात को। और भी एग्जाम्पल अगर जानना है तो देखो छोटा सा एग्जाम्पल आपको दे दूँ, कोई भी मेटल कार्बोनेट, कोई भी सॉल्ट ले लीजिए, डाइल्यूट एसिड के कॉन्टैक्ट में लाइए, एफरवेसेंस के साथ कुछ गैसेस निकलेंगे। वो एफरवेसेंस ओरिजिनली कुछ और नहीं है, वो है C O two, carbon dioxide gas, ठीक है। अच्छा अब नेक्स्ट पॉइंट आता है बच्चों, देखो नेक्स्ट पॉइंट है फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट, क्योंकि हमने ओवरऑल पांच कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़े तो सबका एग्जाम्पल भी देना पड़ेगा। तो फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट कैसे होगा, तो देखिए यहाँ पे एक्सपेरिमेंट ही सारे हम समझते हैं, क्योंकि जब तक हम एक्सपेरिमेंट नहीं समझेंगे हमें कुछ नहीं समझ में आने वाला। तो देखो यहाँ पे क्या किया गया, लिया गया लेड नाइट्रेट का सोल्यूशन। देखिए लेड नाइट्रेट का सोल्यूशन आप स्टार्टिंग में ले लीजिए और उसमें पोटेशियम आयोडाइड का सोल्यूशन उसमें मिक्स कर दीजिए। मेरी बात याद रखिएगा, लेड नाइट्रेट का सोल्यूशन ले लीजिए अलग, पोटेशियम आयोडाइड का सोल्यूशन ले लीजिए एक अलग, मतलब दो ग्लास में हमने भर लिया।
अब किसी भी एक ग्लास में से दूसरे ग्लास को पूरा भर दीजिए, मतलब पोटेशियम आयोडाइड मान लीजिए हम इसमें भर दे रहे हैं, इसमें क्या है, लेड नाइट्रेट, ठीक है। जैसे ही आपने लेड नाइट्रेट इसके अंदर जो भरा हुआ था उसमें पोटेशियम आयोडाइड मिलाया, तुरंत ही वो जो कलरलेस सॉल्यूशन था दोनों का, वो किसमें कलर चेंज हो जाएगा, येलो कलर में, और पीपीटी पूरा का पूरा नीचे सेटल हो जाएगा। तो यहाँ से भी हमको पता चलता है भाई साहब कि क्या हो रहा है, क्या हो रहा है यहाँ पे, प्रेसिपिटेट का फॉर्मेशन हो रहा है। देखिए यहाँ पे पूरा डायग्राम ही बनाया, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे लुक में बनाया हुआ है, तो इसको आप चाहें तो देख सकते हैं। नेक्स्ट आता है चेंज इन कलर। देखिए सारे चीज़ों को हम वन बाय वन ही लेके चलेंगे, तो चेंज इन कलर पे आता है जब हम, तो कैसे आप प्रूव करोगे भैया चेंज इन कलर हुआ, तो एक्सपेरिमेंट पे ही आते हैं। पहले क्या ले लीजिए, पोटेशियम परमैंगनेट। सारे बच्चों को पता है पोटेशियम परमैंगनेट जनरली किस कलर में होता है, ऑरेंज या थोड़ा सा पर्पल ही कलर में, ठीक है, कलर में होता है। स्टार्टिंग टाइम में वो किस कलर में होता है, पर्पल कलर में। अब उसमें लेमन जूस आप ऐड कर दीजिए। याद रखिएगा जैसे ही आप लेमन जूस उसमें ऐड करेंगे, धीरे धीरे उसका कलर क्या होते जाएगा, fade. Fade in the sense उसके कलर धीरे धीरे क्या होते चले आएंगे, ख़त्म होते चले आएंगे, ठीक है। तो हो सकता है वो जो पर्पल कलर है वो धीरे धीरे गायब होते चला जाए। अब एक और एग्जांपल अगर आप चाहो तो ले सकते हो, सल्फर डाइऑक्साइड। सारे बच्चे सुने होंगे सल्फर डाइऑक्साइड गैस होता है। अगर आप पोटेशियम डाइक्रोमेट सोल्यूशन में, ठीक है, अगर आप ऐड करते हो तो याद रखिएगा पोटेशियम डाइक्रोमेट तो ओरिजिनली किस कलर में होता है, ऑरेंज कलर में। पोटेशियम डाइक्रोमेट ओरिजिनली किस कलर में होता है, ऑरेंज कलर में। जैसे ही सल्फर डाइऑक्साइड गैस उसके कॉन्टैक्ट में आएगा, धीरे धीरे उसका कलर चेंज होगा। किस कलर में चेंज हो जाएगा, ग्रीन कलर में। किस कलर में हो जाएगा, ग्रीन कलर में। यानी यहाँ पर भी क्या हो रहा है बच्चों, चेंज इन कलर, ठीक है। तो ये सारे एग्जाम्पल्स आपको एटलीस्ट याद रहने चाहिए, इसीलिए मैं आपको सारे एग्जाम्पल्स बता रहा हूँ क्योंकि बोर्ड में पूछा हुआ है, तो अगर आपको याद रहेगा तो आपका ही थोड़ा सा भला हो जाएगा, <laughs> नहीं तो फिर नमस्ते हो जाएगा, ठीक है। चलो अब हम लोग बात करते हैं चेंज इन टेम्परेचर पे। देखो अब चेंज इन टेम्परेचर का अगर आप सचमुच में एग्जांपल लेना चाहते हो तो एक छोटा सा एग्जांपल मैं आपको बोलना, क्विक लाइम ले लो, उसमें आप कुछ मत कीजिए, सिर्फ आप पानी डालिए। क्या ऐड कीजिए, पानी। जैसे ही आप पानी ऐड करेंगे ना, जिस ग्लास में रखे हो जिस कंटेनर में रखे हो, आप बाहर से देखोगे ना तो भैया बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा, ठीक है। और कहीं आप डायरेक्टली हाथ अगर अंदर डाल दिया ना उस कंटेनर के, तो हो सकता है आपका हाथ भी जल जाए। तो ऐसी सिचुएशन ना लाने के लिए हमें थोड़ी सी बुद्धि बढ़ानी है कि ये एक्टिविटीज़ नहीं करनी है। दूसरा, जिंक को जब आप डाइल्यूट एच टू एस ओ फोर के कॉन्टैक्ट में लाते हो तब भी हाइड्रोजन निकलता है और पूरा कंटेनर भी गर्म होते जाता है। तो मतलब वहाँ पे भी टेम्परेचर बच्चों क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। तो ये एग्जाम्पल भी अगर आपको याद रहेगा so it will be more helpful for you, आपके लिए अच्छा है। फिर नेक्स्ट आता है चेंज इन स्टेट। देखिए चेंज इन स्टेट में हमको क्या समझना है, जैसे मान लीजिए हम एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लें कैंडल का ही। कैंडल को अगर हम मान लो बर्न कर रहे हैं तो वैक्स के साथ साथ उसका थ्रेड भी बर्न हो रहा है, ठीक है। कैंडल मान लो वैक्स तो मेल्ट ही होता है, वो बर्न के लिए हम नहीं बोल सकते, बट जो कैंडल का थ्रेड है वो तो पूरा भैया उड़ रहा है। अच्छा वो सॉलिड से डायरेक्टली किसमें कन्वर्ट जा रहा है, गैस में। क्या कौन सा गैस बन रहा है, सी ओ टू बन रहा है। क्या बन रहा है, सी ओ टू। तो यानी यहाँ पे क्या हो रहा है, सॉलिड कार्बन का ही मान लो अगर वो पेपर है, ठीक है, तो वो किसमें टर्न हो जा रहा है, सी ओ टू डायरेक्टली गैसेस में। तो ये क्या है, चेंज इन स्टेट है। अब इसके बाद बच्चों एक नया टर्म आता है जिसको हम लोग बोलते हैं CHEMICAL EQUATION। देखिए CHEMICAL EQUATION क्या होता है, पहले हमको ये समझना है कि जो भी हम केमिकल रिएक्शंस के बारे में बात करते हैं ना, अगर उसी केमिकल रिएक्शंस को हम किसमें लिख दें, सिंबल्स में, फॉर्मूले में, ठीक है, तो उस टर्म्स को हम लोग क्या बोलेंगे, CHEMICAL EQUATION। जैसे हम बोल रहे हैं जिंक और सल्फ्यूरिक एसिड जब रिएक्ट करता है तो जिंक सल्फेट और हाइड्रोजन, ये तो वर्ड में लिखा हुआ है, ये किसमें लिखा हुआ है, देखिए ध्यान से, ये किसमें लिखा हुआ है बच्चों, वर्ड में। अगर आप चाह रहे हो नहीं भैया वर्ड में ना रहे, ये सिंबल उम्बल में आ जाए, तो कुछ नहीं, जिंक का हमने लिख दिया जेड एन, सल्फ्यूरिक एसिड का हमने लिख दिया, अ, H two S O four, देखिए, अ, जिंक लिख दिया, सल्फ्यूरिक एसिड का एच टू एस ओ फोर, और बीच में हमने एक साइन यूज़ कर दिया, कौन सा साइन, प्लस साइन। देखिए हमने कौन सा साइन यूज़ कर दिया बच्चों, प्लस साइन। तो आप प्लस साइन का मतलब है ये दोनों आपस में रिएक्ट हो रहे होंगे और एक प्रोडक्ट बना जिंक सल्फेट और हाइड्रोजन, तो दोनों अलग अलग हैं तो आपस में प्रोडक्ट भी बनाते हैं। अब जो नया सब्सटेंस बना उसको हम लोग क्या बोलेंगे, प्रोडक्ट बोलेंगे। जो पार्टिसिपेट हो रहा था उसको हम लोग क्या बोलेंगे, रिएक्टेंट। ये तो आप पहले से जानते हो। सवाल आया बैलेंस कैसे करें, ठीक है, याद रखिएगा CHEMICAL EQUATION हो सकता है दो फॉर्म में एक्सप्रेस हो, या तो बैलेंस या तो अनबैलेंस। बैलेंस का मतलब क्या होता है कि जितने नंबर ऑफ रिएक्टेंट इधर हैं, अगर उतने number of reactant product side में, मतलब, अ, एटम प्रोडक्ट साइड में भी हो जाएं तो वो होगा बैलेंस। जैसे यहाँ पे जिंक एक है, यहाँ पर भी जिंक एक है, चलो बैलेंस है। हाइड्रोजन यहाँ पे टू है, हाइड्रोजन यहाँ पर भी टू है, ठीक है। सल्फर यहाँ पे एक है, सल्फर यहाँ पर भी एक है। ऑक्सीजन यहाँ पे फोर है, ऑक्सीजन यहाँ पर भी फोर है। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, आप ही बताइए, इसको हम लोग बोलेंगे क्या, बैलेंस। जब सब तरफ से बराबर दिखे तो उसको हम लोग बोलते हैं बैलेंस। लेकिन अब जैसे आप इस, इसका एग्जाम्पल लीजिए, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है H two plus O two, तो ये बताइए हाइड्रोजन रिएक्टेंट साइड में कितने हैं, टू, प्रोडक्ट साइड में कितने हैं, टू, बैलेंस है। ऑक्सीजन की बात बताइए, ऑक्सीजन यहाँ पे कितना है, टू, लेकिन ऑक्सीजन इधर कितना है, वन, ये बैलेंस नहीं है। तो बच्चों जो बैलेंस नहीं होता है उसको बोलते हैं हम लोग अनबैलेंस CHEMICAL EQUATION। अब सवाल ये भी आएगा, कई लोग आपसे बोलेंगे कि भैया अगर अनबैलेंस है तो उसको बैलेंस कैसे करोगे। तो बैलेंसिंग ऑफ CHEMICAL EQUATION के देखो दो तरीके होते हैं, एक तरीका जो यहाँ पे दिया हुआ है और एक तरीका जो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। तो आपको जो अच्छा लगेगा, मैं खुद बोल रहा हूँ सारे बच्चों को अपने हिसाब से आप ट्राई कीजिएगा, कोई फोर्स नहीं है। पहला तो एटम्स देखो, जैसे मान लो यहाँ पे बेटा ए, दो हाइड्रोजन है, यहाँ पे दो हाइड्रोजन है, चलो ठीक है कोई बात नहीं। ऑक्सीजन यहाँ पे कितना है टू और यहाँ पे ऑक्सीजन कितना है वन। तो आप क्या कर सकते हो, मेरी बात समझिएगा, जैसे एच टू लिखा हुआ है प्लस ओ टू लिखा हुआ है, गिव्स क्या है एच टू ओ। तो अगर आपको यहाँ पे ऑक्सीजन वन दिख रहा है, आप इसको टू करना चाहते हो तो आगे टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए। जैसे ही आपने आगे टू से मल्टीप्लाई किया, मेरी बात समझिएगा, थोड़ा एच टू अच्छे से बना नहीं था तो मैं इसको पहले बना लूँ, एच फिर टू फिर एंड देन ओ।
वो थोड़ा अलग लग रहा था ना। तो हमने क्या किया, अगर आगे मैं टू से मल्टीप्लाई करूँगा तो याद रखिएगा ये इससे भी मल्टीप्लाई होता है, ये इससे भी मल्टीप्लाई होता है। तो उस हिसाब से मेरा हाइड्रोजन, हाइड्रोजन कितना हो गया मेरा फोर, और ऑक्सीजन मेरा कितना हो गया टू। ऑक्सीजन का काम तो मैंने कर दिया, ऑक्सीजन यहाँ पे भी टू था, यहाँ पे भी टू, चलो बैलेंस हो गया। लेकिन हाइड्रोजन इधर कितना है बच्चों, टू, अच्छा हाइड्रोजन इधर कितना है फोर, तो क्या कर लें आगे टू से मल्टीप्लाई। कई बच्चे क्या करते हैं ना, यहीं पे कुछ भी जोड़ने लगते हैं। मैं पहले ही रिकमेंड कर रहा हूँ, यहाँ कुछ नहीं कर सकते, अलाउड ही नहीं होता है। जो करना है आप हमेशा जो भी एलिमेंट है, कंपाउंड है, उसके हमेशा आगे ही किया कीजिए। अगर आप पीछे कुछ भी लिखते हैं तो बेटा तो वो बिल्कुल गलत मान लिया जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट टर्म पे ये तो एक था, ठीक है। लाइए एक और मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। जैसे मान लो मैंने लिखा N two plus H two gives N H three, नीचे लिख देता हूँ एन एच थ्री। सवाल बैलेंस कैसे करेंगे, यहाँ नाइट्रोजन कितना है भैया टू, प्रोडक्ट साइड में कितना है वन, अगर कुछ ना लिखा हो नंबर तो वन मान लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर टू लिख दूँ तो काम हो गया, नाइट्रोजन बैलेंस हो गया, बिल्कुल हो गया। लेकिन हाइड्रोजन क्या मेरा बैलेंस हुआ, हाइड्रोजन तो यहाँ पे सिक्स है और यहाँ पे हाइड्रोजन कितना है, सॉरी यहाँ हाइड्रोजन कितना है, यहाँ तो टू है, कैसे बैलेंस करेंगे। तो अगर मैं यहाँ पे थ्री से मल्टीप्लाई कर दूँ अब, अब तो हो गया बैलेंस, तो ये काम मेरा हो गया। अब एक आपको, आप सारे बच्चों को एक और नया मेथड मैं आपको खुद से टेक्निक से सिखा देता हूँ, हो सकता है ये आपके लिए अच्छा हो। जैसे आपने लिखा यहाँ पे H two plus O two gives H two. सारे बच्चे पहले मेरी बात समझ लीजिएगा, ये आपके लिए हेल्पफुल है। आपको कुछ नहीं करना है, A B C D method है। यहाँ पे आप लगा दीजिए ए, यहाँ पे आप लगा दीजिए बी और यहाँ पे लगा दीजिए आप सी। ऐसे आपको करते रहना है, जितने भी ज़्यादा होंगे ना ए बी सी, ऐसे आपको करके लिखना पड़ेगा। अब कुछ नहीं करना है, अब सिर्फ सबकी काउंटिंग करनी है। हाइड्रोजन ऑक्सीजन दो ही एलिमेंट है ना, और कुछ तो है नहीं। तो हाइड्रोजन रिएक्टेंट साइड में कितना है, देखो आगे ए लग गया तो मतलब टू ए है, इक्वल टू, क्योंकि प्रोडक्ट से मैच करना है। अच्छा यहाँ पे कितना है टू सी, तो hydrogen two A is equal to two C, ये हाइड्रोजन का हो गया। अब बात करें ऑक्सीजन की, तो ऑक्सीजन यहाँ पे कितना है two B, oxygen reactant side में कितना है two B, equal to, equal to का मतलब प्रोडक्ट साइड की बात कर रहा हूँ, तो वो कितना है सिर्फ सी, सिर्फ कितना है सी। अब आप सारे बच्चों को मेरी एक बात अच्छे से समझनी पड़ेगी, जो चीज़ आपको सब में कॉमन दिखे, ये मैथ्स का थोड़ा सा जुगाड़ू मेथड है, तो जो चीज़ आपको सब में कॉमन दिखे आप उसकी हेल्प लीजिए। तो भैया हाइड्रोजन में भी हमको सी दिख रहा है, ऑक्सीजन में भी हमको सी दिख रहा है, तो हम मान लेते हैं let C is equal to what one, C को हम क्या मान लेते हैं बच्चों वन। अच्छा सी को जैसे ही हमने वन रखा, सारे बच्चे ध्यान से देखिएगा, जैसे ही हमने C is equal to one रखा तो two A is equal to क्या हो गया टू, तो ए की वैल्यू हमारी कितनी आ जाएगी वन, यानी ए भी हमारा वन हो गया और सी भी हमारा वन हो गया। अब नेक्स्ट मुद्दा आता है कि भैया ये सब तो ठीक है, लेकिन बी कितना आएगा, तो देखो सी की वैल्यू कितनी है बच्चों one, two B is equal to one, तो बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी वन बाई टू।
अब यहीं से आया ट्विस्ट। कितने बच्चों ने ये बात सुनी है कि कोई भी एटम ढाई, साढ़े तीन, पौने तीन, साढ़े चार नहीं हो सकता है? अगर आप सभी ने सुना है तो आप बिल्कुल सही सुने हो बच्चों, ऐसा नहीं हो सकता है। कोई भी एटम ढाई, साढ़े तीन, साढ़े चार, साढ़े पाँच ऐसा नहीं हो सकता है। तो आपको करना क्या है, आपको कुछ भी करके ए की वैल्यू बनाइए ठीक है, सी की वैल्यू बनाइए ठीक है, लेकिन बी की वैल्यू भी फ्रैक्शन में नहीं होनी चाहिए। तो हम क्या करते हैं बच्चों, हम ओवरऑल इक्वेशंस को, ओवरऑल इक्वेशंस को हम लोग क्या करते हैं, ओवरऑल इक्वेशंस को हम लोग क्या करते हैं, और जस्ट सेकेंड यार, ये कॉल और इसी में आ गया, थोड़ा सा मुझे टाइम दीजिए, तो मैं एयर मोड ऑन कर देता हूँ, ठीक है, अब थोड़ा ज़्यादा सही है। ओके, ओ शिट, ये तो मैं भूल ही गया था, एयरप्लेन मोड करने से मेरा ब्लूटूथ भी चला जाएगा। ओके ठीक है, तो जो इतनी सारी मेहनत से लिखा था मैंने, देखो तो देखिए बी की वैल्यू यहाँ पे कितनी है, वन बाई टू। अब सारे बच्चे समझिएगा, मुझे वन बाई टू रखना नहीं है, तो मैंने ए को भी, याद रखिएगा सबको मल्टीप्लाई करना है, किसी एक को आप नहीं कर सकते। तो मैंने ए को भी टू से मल्टीप्लाई कर दिया, मैंने सी को भी कितने से मल्टीप्लाई कर दिया, टू, तो मेरी सी की वैल्यू कितनी आ गई, टू, और मैंने बी को भी टू से मल्टीप्लाई कर दिया, तो बी की वैल्यू अभी कितनी थी, वन बाई टू। जब वन बाई टू को मैं टू से मल्टीप्लाई करूँगा तो कितना आएगा, आप खुद सोच कर बताइए, तो उसकी वैल्यू आ जाएगी वन। अब ज़्यादा परेशान नहीं होना है, क्यों नहीं होना है मैं आपको बताता हूँ। अगर आपने इसको इरेज करने वाला कोई मेथड नहीं है, चलिए कोई बात नहीं, अगर आपको पता चल गया ए की वैल्यू कितनी है टू, तो आप रख दीजिए टू एच टू। बी की वैल्यू कितनी आई, बी की वैल्यू आई वन, तो प्लस ओ टू, और सी की वैल्यू कितनी आई, सी की वैल्यू आई टू, तो टू एच टू ओ, आपका रिएक्शन हो गया बैलेंस। मैं और भी मेथड्स दिखाता हूँ आपको कि आपको प्रॉब्लम ना हो। जैसे मान लो बच्चों मैंने लिखा यहाँ पे N two plus H two gives N H three, फिर से वही काम करना है, ज़्यादा परेशान नहीं होना है। इसको मान लेना ए, इसको मान लेना बी, इसको मान लेना सी। फिर से नाइट्रोजन का कंपैरिजन कीजिए, यहाँ पे लिखिए नाइट्रोजन, यहाँ लिखिए हाइड्रोजन, दो ही है ना, तो नाइट्रोजन कितना है two A is equal to C, hydrogen कितना है two B is equal to three C. लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों में सी है, तो हम मान लेते हैं let C is equal to one. अगर सी वन है तो ए कितना आ जाएगा, ध्यान से देखिए ए की वैल्यू आ गई वन बाई टू। यहाँ से आप आंसर दे देंगे, मुझे पूरा अच्छे से पता है। बी की वैल्यू कितनी आ गई, देखिए सी की वैल्यू वन है तो आगे थ्री बाई टू। काम क्या करना है हमें, हमें भैया नीचे टू नहीं चाहिए, बाई टू कुछ नहीं चाहिए, पूरे को टू से मल्टीप्लाई कर दो, तो C into two A into two into two. अब आप बताइए ए की वैल्यू कितनी है, ध्यान से देखिए ए की वैल्यू आ गई वन, ए की वैल्यू आ गई वन, तो यानी यहाँ पे वन कुछ किसी नंबर से मल्टीप्लाई नहीं करना, वन ही रहने देना, ठीक है। अब ये बताइए बी, बी एच टू है ना, बी की वैल्यू कितनी है, ध्यान से देखिए three by two into two, तो ये दोनों कैंसिल हो गए, बी की वैल्यू कितनी आई थ्री, काम हो गया। अब नेक्स्ट टर्म आता है क्या हमारा सी, सी हमारा क्या आता है वन इंटू टू, सी हमारा क्या आता है वन इंटू टू, तो यानी हम सी पे क्या रखेंगे टू, तो यानी यहाँ पे आप रख दीजिए टू, रिएक्शन हो गया बैलेंस, आराम से कुछ भी नहीं करना है। तो होपफुली बच्चों ये दोनों मेथड्स आपको समझ में आ गए होंगे। मेरी नज़र में मैंने जितनी कोशिश की आपको समझाने के लिए वो शायद अभी अगर एफिशिएंट नहीं होगा तो एक और वीडियो बना लेंगे, बट अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स को, ठीक है। अब आता है to make equation more informative. देखिए कोई भी CHEMICAL EQUATION है, अगर कोई आपसे सवाल ही पूछ ले कि और इसको ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव कैसे कर सकते हैं, तो छोटी सी बात है कि भैया आप ये बता दो कि ये जो रिएक्शन लिखा रहा है वो किस किस स्टेट में है। अगर आपने स्टेट लिख दिया, ए क्यू मतलब होता है एक्वस, जी मतलब गैस, एस मतलब सॉलिड, एल मतलब लिक्विड, ठीक है। एक्वस का मतलब सारे बच्चे जानते होंगे कि उसको पानी में डिजोल्व कर दिया जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है, नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा, ठीक है, हीट चेंजेस। देखो अगर हीट चेंजेस से रिलेटेड मैं कभी भी आपसे बात करूं तो हो सकता है वो रिएक्शन एक्सोथर्मिक हो या एंडोथर्मिक हो। तो मेरी बात अच्छे से समझिएगा, मैं आपको अभी से बता दे रहा हूँ, आपका काम आसान हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पे प्लस डेल्टा या हीट लिख दूँ तो प्रोडक्ट के साइड में मैंने प्लस लिखा है, मतलब प्रोडक्ट के साइड से हीट रिलीज हो रहा है। या तो, या तो मैं यहाँ पे माइनस डेल्टा लिख दूँ। अब इस माइनस डेल्टा का मतलब क्या है, माइनस हीट। तो यानी अगर यहाँ पे माइनस है तो रिएक्टेंट साइड में क्या होगा, प्लस। बस प्लस का खेल आप समझिएगा, जिधर प्लस है मतलब वही हीट है, तो रिएक्टेंट साइड में हीट है मतलब रिएक्टेंट को हीट दिया जा रहा है। प्रोडक्ट साइड में हीट है मतलब प्रोडक्ट से हीट रिलीज हो रहा है। जिधर प्लस आएगा उधर ही समझना है। रिएक्टेंट साइड में अगर प्लस में हीट है तो मतलब हीट रिलीज हो, नहीं हो रहा है, एब्जॉर्ब हो रहा है। प्रोडक्ट साइड में तो हीट एब्जॉर्ब नहीं, रिलीज हो रहा है। सिर्फ एक चीज, ये एरो है, ये प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट साइड में प्लस में हीट है तो हीट रिलीज, रिएक्टेंट साइड में प्लस है तो हीट एब्जॉर्ब, ठीक है। इतनी बातें शायद सारे बच्चों को समझ में आ गई, ठीक है। तो यही चीज़ें ना, इसको खूब लंबे चौड़े में समझाया हुआ है, बट यहाँ पे एक्सोथर्मिक और अच्छा पहले हमको ये भी समझना है एक्सोथर्मिक होता क्या है। एक्सोथर्मिक दो वर्ड से मिला हुआ है, एक्सोथर्मिक मतलब एक्सो का मतलब होता है एग्जिट, एक्सो का मतलब क्या होता है एग्जिट, और थर्मिक का मतलब हीट। तो अगर हीट क्या हो निकले, हीट क्या हो निकले, तो उसको हम लोग बोलेंगे एक्सोथर्मिक रिएक्शन, ठीक है। होपफुली ये सारे बच्चों को समझ में आ गई बात, ठीक है। ये कॉल रेगुलर बेसिस पे आ रहा है, क्लासेस डिसरप्ट हो रही है, बट कोई बात नहीं, मैं पूरी कोशिश करता हूँ। चलो अब एक और छोटी सी कोशिश तो कर ही सकता हूँ। मुझे कॉल आ रहा है एयरटेल से, तो मैं एयरटेल को बंद कर देता हूँ, ठीक है। It will be more helpful. भाई बंद हो जाए यार, हाँ अब आई थिंक ठीक है, कॉल आएगा ही नहीं तो फिर टेंशन ही नहीं होगा, ठीक है। चलिए बंद नहीं हुआ क्या भाई?
बंद हो गया, चलो ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। देखो हीट चेंजेस से रिलेटेड हम लोग बात करते हैं कि भैया क्या क्या हीट चेंज होगा। तो सारे बच्चे समझिएगा, मैंने आपको पहले ही बताया था कि अगर प्लस इधर लगा हुआ है मतलब हीट रिलीज हो रहा है, और अगर मान लीजिए प्लस बेटा यहाँ ना लग के कहाँ लगा हो, एंडोथर्मिक वाला नहीं है क्या भाई? ओ भाई ओ भाई कहाँ है कहाँ है कहाँ है, ओके एंडोथर्मिक, हाँ देखिए अगर मान लीजिए प्लस रिएक्टेंट साइड में लगा हो तो वो क्या है, एंडोथर्मिक। एंडोथर्मिक का मतलब होता है बेटा हीट एब्जॉर्ब, और एक्सोथर्मिक का मतलब होता है हीट रिलीज होना। ठीक है, इतनी बातें सारे बच्चों को समझ में आ गई। ओके, अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। देखिए हीट बता दिया हमने। अब हो सकता है कि अगर कोई कंडीशन कंडीशन अप्लाई हो रहा है तो भैया यहाँ पे लिख दो, तो ये भी चीज़ें मैटर करती हैं कि मतलब अगर कुछ और एक्स्ट्रा कंडीशन है, सनलाइट का रिक्वायरमेंट है, इलेक्ट्रिसिटी का रिक्वायरमेंट है, तो ये भी यहाँ पे लिख दो। जब ये सब कुछ आ जाएगा ना तो आप खुद सोचो कितना ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव, हर एक चीज़ें इसमें प्रोवाइड हो गई, तो अच्छा ही है ना हमारे लिए। ठीक है, अच्छा ये अब आ गया देखो बैलेंसिंग, तो भैया बैलेंसिंग तो मैं बताने नहीं वाला, आप सारे बच्चे टैलेंटेड हो गए हो, सारे बैलेंसिंग अब आप खुद से करोगे। ठीक है, तो सारे जितने भी बैलेंसिंग हैं ये आपका एज अ होमवर्क है। ठीक है, सारे बच्चे ट्राई कीजिएगा, अगर नहीं आएगा तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट में कुछ भी दे सकते हैं कि सर ये वाला बता दीजिए, ये वाला बता दीजिए, तो आई एम रेडी कि मैं उस चीज़ों को ज़रूर बताऊँ आपको। ठीक है, और भागते हैं और भागते हैं, ये स्लाइड खत्म, स्लाइड खत्म। देखिए बहुत सारे दिए भी यहाँ पे क्वेश्चन। अब आते हैं हम लोग डायरेक्टली कहाँ पे, टाइप्स ऑफ CHEMICAL REACTION से। तो देखिए मेरी बात समझिए, टाइप्स ऑफ CHEMICAL REACTION होता क्या है। अ, तो टाइप्स ऑफ CHEMICAL REACTION जनरली बोलता है, अ, पाँच होते हैं। अभी आप इसी क्लास में हो तो इससे ज़्यादा बताया भी नहीं जा सकता ना, डिस्प्रोपोर्शनल ये सब चीज़ें अभी आपको नहीं जानी, सिर्फ मेनली आपको जाना है पाँच। कौन कौन? पहला होता है कॉम्बिनेशन रिएक्शन, दूसरा होता है डिकम्पोजिशन, तीसरा होता है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, चौथा होता है डबल डिस्प्लेसमेंट, पांचवा होता है ऑक्सीडेशन और रिडक्शन। मैं पहले कुछ हिंटों में समझाऊं, जैसे मान लो कहीं लिखा हुआ ना कॉम्बिनेशन, आप मेरी बात समझिएगा, कॉम्बिनेशन का मतलब क्या होता है सारे बच्चे बताइए, कंबाइन होना। तो अगर कंबाइन होंगे और कुछ बन जाए तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, कॉम्बिनेशन। जैसे मान लो हमने लिया क्या, यहाँ पे, अ, मैगी ले लिया, ठीक है, और इसका मसाला ले लिया, ठीक है, मैगी ले लिया, मसाला ले लिया, एक तवा ले लिया, तवे में हमने मैगी डाला, मसाला डाला, पानी डाला, सब कुछ बन के तैयार हो गया। अब जो तैयार हुआ दैट इज़ प्रोडक्ट, खाने वाली चीज़ होगी। पाँच मिनट में दस मिनट में जो भी मैगी बन के तैयार होती है। लेकिन ऐसा तो है नहीं कि इसमें मसाला अलग तरह, अ, अलग जगह पे है, पैकेट वाला घूम के इधर हो गया है, पानी नाराज़ इधर बैठा है, ऐसा तो होता नहीं, सब एक ही बन के तैयार होते हैं। तो इसको हम लोग बोलते हैं कॉम्बिनेशन रिएक्शन। जब मैं बात करूंगा डिकम्पोजिशन रिएक्शन की, तो याद रखिए इतना बड़ा पत्थर है, ऐसे समझना है बस, ठीक है, इसको मैंने तोड़ा, खूब टुकड़ों में तोड़ दिया, ठीक है, तो बड़ा सा पत्थर छोटे टुकड़ों में टूट गया, तो यानी डिकम्पोज हो गया, तो इसको हम लोग बोलते हैं डिकम्पोजिशन रिएक्शन। लेकिन हाँ, अभी डेफिनेशन पॉइंट पे सब कुछ लेकर आऊंगा, ऐसा नहीं गायब करने वाला कुछ भी, एक एक पॉइंट लेके आएंगे। बट अभी के लिए डिकम्पोजिशन रिएक्शन का मतलब क्या होता है भैया, टूट जाना। डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, देखो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का मतलब होता है कि एक इंसान किसी दूसरे इंसान की जगह ले ले। यहाँ इंसान का मतलब आप एलिमेंट समझिएगा, आदमी थोड़ी ना आएंगे रिएक्ट होने, ठीक है। फिर आता है डबल डिस्प्लेसमेंट। डबल डिस्प्लेसमेंट का मतलब भैया दो आपस में कंपाउंड ही आयंस का एक्सचेंज करने लगे या रेडिकल का एक्सचेंज करने लगे, उनको हम लोग क्या बोलेंगे, डबल डिस्प्लेसमेंट।
फिर आता है ऑक्सीडेशन और रिडक्शन। देखो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन तो बहुत लंबा चौड़ा है, तो सारे पॉइंट्स को लेके हम लोग डिस्कशन करेंगे, बट अभी नहीं, अभी इतने पॉइंट्स पे हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, फिर आगे भी हम लोग बात करेंगे। अब डेफिनेशन पे आते हैं, सारे बच्चे डेफिनेशन पे आइए कि भैया कॉम्बिनेशन का क्या डेफिनेशन दिया हुआ है। तो सारे बच्चे समझते भी हैं कि कॉम्बिनेशन के डेफिनेशन में बोला हुआ है कि ऐसे रिएक्शन जिसमें दो या दो से अधिक सब्सटेंस आपस में रिएक्ट करें और एक सिंगल सब्सटेंस बना के तैयार कर दें, तो उनको हम लोग क्या बोलेंगे, कॉम्बिनेशन रिएक्शन। अब जैसे एग्जांपल के तौर पे Mg एक रिएक्टेंट है, दूसरा रिएक्टेंट एक ही प्रोडक्ट बना रहा है, लो हो गया कॉम्बिनेशन। हाइड्रोजन एक है, ऑक्सीजन एक है, एक ही प्रोडक्ट बना रहा है, हो गया कॉम्बिनेशन। ठीक है, तो मतलब कॉम्बिनेशन रिएक्शन का सीधा सा मतलब होता है कि दो या दो से ज़्यादा आपस में रिएक्टेंट मिल रहे हो और एक सिंगल प्रोडक्ट बना रहा हो, तो वो क्या होगा भैया हमारा कॉम्बिनेशन रिएक्शन। देखो बहुत सारे एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, मैं ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही दो को फोकस कर रहा हूँ, इतने सारे एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, कोई भी आप देख सकते हैं। ठीक है, अच्छा अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। और सारे बच्चे, अच्छा ये जो टर्म दिया हुआ है, चलिए इस पर हम लोग डिस्कशन कर भी लेते हैं कि ये, ये देखिए यहाँ पे कैल्शियम का दिया हुआ है कि quick lime react vigorously with water to form calcium hydroxide. अब जब दिया है तो इस पॉइंट्स को पढ़ना भी ज़रूरी है मेरे हिसाब से तो। ठीक है, थोड़ा सा इसको छोटा करते हैं, शायद आपको दिख रहा होगा। हाँ, अब इसमें एक डिस्कशन दिया हुआ है कि जो हम वाइट वॉशिंग में यूज़ करते हैं ना अपने घर में, वो क्या होता है, क्विक लाइम होता है। ठीक है, वो क्या होता है, कैल्शियम ऑक्साइड होता है। जब हम कैल्शियम ऑक्साइड क्या करते हैं, ऐड करते हैं, ठीक है, वाटर उसमें ऐड करते हैं, तो पहले भैया क्या बनता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। ठीक है, गर्म होता है ना, सारे बच्चे देखे होंगे, गर्म होता है। अब उसके साथ साथ जब वो बहुत ज़्यादा गर्म होता है ना कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन, तो वो हाउस पे हम लोग जनरली अप्लाई करते हैं, ब्रश पे अप्लाई करते हैं। होता क्या है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन धीरे धीरे वॉल पे अप्लाई होता है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो एयर में प्रेजेंट है उनके साथ मिलके एक थिन शाइनिंग लेयर बनाए, तो उसको पुट्टी कई लोग कहते हैं। ठीक है, तो वो पूरा बन के पपड़ी तैयार हो जाता है। तो ये जो होता है इससे वाइट वॉशिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प होती है। तो आप कह सकते हो ये जो आप लोग घर में लाते हो ना पाउडर वाला, ठीक है, वही क्विक लाइम ही है। ठीक है, तो उसको पानी में मिलाते हैं फिर तुम जोड़ते हैं, दैट इज़ क्विक लाइम. ठीक है, तो होपफुली ये चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। अच्छा टॉपिक था तो मैंने सोचा कि लाओ इसको बता ही देते हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है बच्चों हमारा डिकम्पोजिशन रिएक्शन। देखिए सारे बच्चे समझिएगा कि if I am talking about decomposition reaction, तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन ओरिजिनली होता क्या है? ऐसे रिएक्शन जिसमें मैंने डेफिनेशन में बोला था, ऐसे रिएक्शन जिसमें कंपाउंड स्प्लिट्स हो जाए छोटे छोटे सिंपलर सब्सटेंस में, उनको हम लोग क्या बोलेंगे, डिकम्पोजिशन। जैसे मान लो इतना बड़ा सा ये कैल्शियम कार्बोनेट है, हीट किया, बहुत ज़्यादा हीट किया, तो हीट किया तो किसमें टूट गया, कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन। देखिए एक से ज़्यादा प्रोडक्ट बस खाली देना चाहिए, एक से ज़्यादा प्रोडक्ट दे रहा है तो वो क्या हो जाएगा, डिकम्पोजिशन रिएक्शन।
अब अगर कोई आपसे ये बात पूछ भी ले, ठीक है, कि भैया क्या डिकम्पोजिशन रिएक्शन सिर्फ हीट से ही होगा, नहीं, अगर वो हीट से होता है तो उसको हम लोग बोल देंगे थर्मल डिकम्पोजिशन। जैसे कि कैल्शियम कार्बोनेट में भी हो रहा था तो थर्मल डिकम्पोजिशन है। लेकिन अगर मान लो बच्चों हीट से ना होके वो किससे होने लगे, देखो बहुत सारे एग्जाम्पल दिए हुए हैं, मैं आपको खुद भी बता रहा हूँ, ये एग्जाम में पूछा भी हुआ था एक बार कि अगर आप फेरस सल्फेट जो ग्रीन कलर में उसको हीट करते हैं तो आप क्या ऑब्जर्व करते हैं, तो पहले तो आप पूरा प्रोडक्ट बताएंगे कि भैया ferric oxide, sulphur dioxide, sulphur trioxide सब मिलता है, लेकिन इसका कलर चेंज हो जाता है किसमें, ब्राउन कलर में। ये बोर्ड का क्वेश्चन था तो मैं सोचा आपको बता ही दूं, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है, ठीक है, ये देखिए एक्सपेरिमेंट भी किया हुआ है यहाँ पे, फेरस सल्फेट क्रिस्टल को हीट भी कर रहा है, ठीक है, तो वहाँ से भी ऑब्जर्वेशन वो चाह रहा था तो उसको मिला भी है। लेड नाइट्रेट को भी जब आप हीट करेंगे, मैंने ये आज के क्लास में कुछ बच्चे जो मुझसे पढ़ रहे थे ऑनलाइन, मैंने उनको बताया भी था कि भैया जब आप लेड नाइट्रेट को हीट करोगे ना तो ब्राउन कलर का फ्यूम बाहर निकलता है और येलो कलर पर पूरा बन के तैयार हो जाता है, मतलब वो जो कंपाउंड बनता है येलो कलर का सॉलिड फॉर्म है वो नीचे टेस्ट ट्यूब पे बिल्कुल स्टिक रहता है। तो ये भी एक एग्जाम्पल हो सकता है चेंज इन कलर का भी। आप खुद सोचिए, कलरलेस से क्या हो गया भैया, येलो कलर हो गया, तो आप यहाँ पे भी चेंज इन कलर वाले कॉन्सेप्ट को यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए ये तो टर्म था हीट वाला, नेक्स्ट है वाटर को आप सारे बच्चे हमको लगता है बचपन से सुनते आ रहे हो कि वाटर को ऐसे ब्रेक नहीं किया जा सकता, ये से ब्रेक होता है बाय इलेक्ट्रोलिसिस। तो इलेक्ट्रोलिसिस का मतलब क्या होता है भैया, इलेक्ट्रिसिटी पास किया, ठीक है, एक तरफ कैथोड होगा एक तरफ एनोड होगा, बचपन से पढ़ते आ रहे हो। लेकिन हाँ, क्योंकि अभी ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा डीप में आपके सिलेबस में नहीं है तो मैं नहीं बता रहा हूँ, बस ये याद रखिएगा कि इलेक्ट्रिसिटी के प्रेजेंस में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को हमने क्या कर दिया, अलग, मतलब एक बड़ा कंपाउंड था, दो छोटे छोटे अलग अलग कंपाउंड मिल गए, तो उनको हम लोग क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रोलिसिस। उनको हम लोग क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रोलिसिस। अब और भी टर्म्स हैं, जैसे हमको NaCl का भी बहुत सारे एग्जांपल्स हैं, तो ये सारे एग्जांपल्स तो आपको देखना पड़ेगा। अब हाँ, एक आता है लाइट से मान लो अगर टूट जाए, अगर मान लो बेटा वो लाइट से टूट जाएगा तो उसको हम लोग बोलते हैं फोटो केमिकल डिकम्पोजिशन रिएक्शन। अब वो फोटो केमिकल डिकम्पोजिशन रिएक्शन के एक छोटे से एग्जांपल AgCl, लाइट के प्रेजेंस में सिल्वर क्लोराइड है भैया, सिल्वर चमकता हुआ चमचमाता हुआ एकदम साइड में आपको सॉलिड फॉर्म में दिखेगा और क्लोरीन गैस उड़ जाएगा। तो ये भी एक एग्जाम्पल है जो आप चाहो तो यूज़ कर सकते हो बेटा in case of photochemical decomposition reaction, ठीक है। कई बच्चे पूछते हुए कि भैया डिकम्पोजिशन रिएक्शंस का क्या फ़ायदा है, तो देखो हम डिकम्पोजिशन रिएक्शन मेनली इसलिए प्रेफर करते हैं कि मान लो कोई कंपाउंड है, कंपाउंड से मान लो मेटल चाह रहे हो तो हमारे लिए तो अच्छा हो गया ना डिकम्पोजिशन रिएक्शन, ठीक है। तो ये एनसीईआरटी के कुछ क्वेश्चंस हैं, मैं चाहूँगा कि ये सारे क्वेश्चंस आप सारे बच्चे लगाइए, अगर कहीं आप प्रॉब्लम में फंसते हैं तो डेफिनेटली तब मैं आपकी हेल्प करूँगा। अब यहाँ पे देखिए एक आता है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। मैं पहले आपको बता दूं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में होता क्या है कि जब higher reactive element लोअर रिएक्टिव एलिमेंट को डिस्प्लेस करते हैं तो उनको हम लोग क्या बोलते हैं, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। अब जैसे मान लीजिए ये जिंक है, हायर रिएक्टिव है, कॉपर सल्फेट लेस रिएक्टिव है कॉपर, तो जिंक कुछ नहीं करेगा, कॉपर को हटाएगा और खुद इसकी जगह ले लेगा, क्या बना लेगा, जिंक सल्फेट रिएक्शन। देखिए डेफिनेशन में भी वही लिखा हुआ है, the reaction in which one element takes the place of another element in a compound, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। अब बहुत सारे बच्चे इस बात से लेकर, इस बात को लेकर परेशान होते हैं कि सर हम लर्न कैसे करें, रिएक्टिविटी तो हमें पता ही नहीं है तो कैसे लर्न करेंगे। तो मैं चलिए आज छोटा सा एक अटेम्प्ट ही करता हूँ। एक कहानी लिखी है पॉपुलर, एक महान साइंटिस्ट था, पॉपुलर साइंटिस्ट, ठीक है, साइंटिस्ट, फिर कैन, कैन क्या, make, make a a zoo, zoo in, in के बाद द, फिर लो, ह्यूमिड, ठीक है, स्पेलिंग नहीं लिखाएगा तो आपको याद रहना है, ह्यूमिड कंट्री, ठीक है, मोर सेटिस्फैक्ट्री, मोर, फिर यहाँ एस का मतलब आप समझ लीजिएगा सेटिस्फैक्ट्री है, फिर गिविंग, जी फॉर गिविंग, फिर लास्ट में आएगा peace, giving peace, P for peace. मैं मतलब पहले समझा दूं, यहाँ पॉपुलर पी का मतलब होता है पोटेशियम, एस का मतलब होता है सोडियम, सी का मतलब होता है कैल्शियम, एम का मतलब होता है मैग्नीशियम, ए का मतलब होता है एल्युमिनियम, ये popular scientist can make a zoo, Z, Z का मतलब होता है जिंक, इन में आई का मतलब होता है आयरन, टी का मतलब होता है टिन, एल का मतलब होता है लेड, याद रखिए मेरी बातें सुनिएगा आपके काम आएगा, और एच का मतलब होता है ह्यूमिड, और सी का, सॉरी एच का मतलब ह्यूमिड नहीं, एच का मतलब होता है हाइड्रोजन, कंट्री में सी का मतलब होता है क्या, कॉपर, और एम का मतलब होता है मरकरी, मोर का मतलब एम में मतलब मरकरी, और सेटिस्फैक्ट्री में एस का मतलब होता है सिल्वर, जी का मतलब गिविंग मतलब यहाँ पे होगा गोल्ड, और पीस में पी का मतलब होता है प्लेटिनम। तो अगर आप ये लर्न कर लोगे तो ये आपके लिए इफेक्टिव है, आपको सारी चीज़ें बहुत टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, एक ही बार में आपको सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो मैं कोशिश करूँगा नेक्स्ट वाले वीडियोज़ में ये पूरा बना के आपको एक पीडीएफ जैसे AZ SCREEN RECORDER कर दूंगा विद इन टू और थ्री मिनट्स, ठीक है, हेल्पफुल होगा आप सभी बच्चों के लिए। नेक्स्ट आते हैं पॉइंट डिस्प्लेसमेंट, बस याद रखना है। अब देखो सवाल कई लोग पूछ भी लेते हैं कि क्या कॉपर इसको डिस्प्लेस करेगा, हाँ क्योंकि कॉपर इससे ज़्यादा रिएक्टिव है, लेकिन उल्टा होता मान लो सी ओ एन ओ थ्री और ए जी होता तब तो रिएक्शन होता ही नहीं। अगर मान लो ये रिएक्टेंट साइड में होता तब क्या होता, तो रिएक्शन होता ही नहीं। क्यों? क्योंकि भैया इसमें सिल्वर लेस रिएक्टिव है तो डिस्प्लेस नहीं कर पाएगा। ओके, अब आते हैं हम लोग डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन पे। तो सारे बच्चे सुन लीजिए, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन बोलता है क्या है, एक ऐसा रिएक्शन जिसमें दो कंपाउंड रिएक्ट करें, लेकिन कैसे, एक्सचेंज ऑफ आयन से, मतलब आयंस इनके क्या हो जाए एक्सचेंज। अब इसका एग्जांपल लेते हैं, जैसे कोई हमसे पूछ लिया भैया कौन से आयंस एक्सचेंज होते हैं हमको बता दो, तो क्या है ना भैया ये एन ओ थ्री एक आयंस है, एक सी एल एक आयन है, तो एन ओ थ्री का आयन एन ए के पास पहुंच जाए और सी एल का आयन ए जी के पास पहुंच जाए, तो जो भी कंपाउंड बनेगा उसको हम लोग बोलेंगे डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। ठीक है, अब ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन बच्चों दो तरह से होते हैं, शायद आपके बुक में दिया है, एक मिनट गायब कर दिया क्या जी, चलो मैं मैं ही बता देता हूँ। डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन बच्चों दो तरह से होते हैं, एक होता है, एक को हम लोग बोलते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन और एक को हम लोग बोलते हैं प्रेसिपिटेशन रिएक्शन। प्रेसिपिटेशन रिएक्शन का मतलब होता है भैया दो सोल्यूबल सॉल्ट आपस में रिएक्ट कर रहे होंगे, ठीक है, रिएक्ट करने के बाद जब आपस में मिले तो पता चला प्रोडक्ट में कोई एक नीचे बैठ गया, तो उसको हम लोग बोलते हैं क्या, प्रेसिपिटेशन रिएक्शन। जैसे आप यही एग्जांपल देख लीजिए, ये दोनों क्या हैं, ये दोनों सोल्यूबल हैं, ठीक है, एक्वस हैं, लेकिन मिले तो ये AgCl नीचे बैठ गया वाइट पीपीटी बना के, तो इस रिएक्शन को हम लोग बोलेंगे प्रेसिपिटेशन। लेकिन अगर मान लो मैं एसिड और बेस से जब रिएक्शन कराऊंगा, NaOH और HCl, एसिड और बेस का जब रिएक्शन कराऊंगा तो जो भी प्रोडक्ट फॉर्म्ड होगा वो होता है सॉल्ट एंड वाटर, और इस रिएक्शन को हम लोग बोलते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। क्यों न्यूट्रलाइजेशन? क्योंकि OH बेस की ताकत है, H प्लस एसिड की ताकत है, दोनों न्यूट्रल हो गए, क्या बन गया, वाटर। तो इस रिएक्शन को हम लोग बोलते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। होपफुली बच्चों ये चीज़ें आपको हेल्प कर रही होंगी। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, जिसका नाम है ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन रिएक्शन। तो पहले कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो मैंने आपको पुराने वाले नोट्स में भी समझाया था, इस बार भी समझाऊंगा कि ऑक्सीडेशन जहाँ पे शब्द यूज होगा उसका आपको कुछ टर्म्स याद रखना है, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन या रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन किसी भी सब्सटेंस से, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, ऑक्सीडेशन। याद रखिएगा इसी का जस्ट अपोजिट होता है रिडक्शन, जो मैं यहाँ पे बोलूंगा उसका जस्ट अपोजिट इसमें। अब थोड़ी सी चीज़ें हमें समझनी भी है कि जिस सब्सटेंस का ऑक्सीडेशन होगा, मेरी बात समझिएगा, जिस भी सब्सटेंस का ऑक्सीडेशन होगा उसको हम लोग बोलते हैं रिड्यूसिंग एजेंट। उसको हम लोग क्या बोलेंगे, रिड्यूसिंग एजेंट। देखिए यहाँ पे डेफिनेशन में दिया भी हुआ है, the substance which gives oxygen for oxidation, मतलब ये रिड्यूस हो रहा है, बात समझिएगा, ये दूसरे को ऑक्सीजन दे रहा है तो मतलब खुद क्या हो रहा होगा, रिड्यूस, तो इसको हम लोग बोलेंगे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। और जो सब्सटेंस दूसरे को हाइड्रोजन दे और खुद क्या करे, दूसरे का ऑक्सीजन छीन ले, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, रिड्यूसिंग एजेंट। तो मेरे शब्द पे जाएंगे तो थोड़ा आपको ईजी लगेगा, नहीं तो ऐसे आप कंफ्यूज भी हो जाएंगे। ये एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं, एग्जाम्पल थोड़ा अच्छा भी है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे CuO है, अच्छा यहाँ पे रिएक्टेंट साइड में ऑक्सीजन था, यहाँ पे है ही नहीं, तो है नहीं तो इसका हो गया रिडक्शन। अच्छा हाइड्रोजन अकेला था, इसको ऑक्सीजन मिल गया, अरे बाप रे, तो इसका क्या हो गया, ऑक्सीडेशन। अब मेरी बात समझिए, जिसका रिडक्शन होगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट OA, और जिसका ऑक्सीडेशन होगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, रिड्यूसिंग एजेंट RA। होपफुली ये चीज़ें आप सभी बच्चों को समझ में आ गई हैं, ठीक है। कुछ और भी टर्म्स हैं, जैसे इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट को आप ऐड करोगे तब भी भैया क्या होगा इनका ऑक्सीडेशन या रिडक्शन। जैसे अभी आगे है एग्जाम्पल, मुझे जहाँ तक लगता है नहीं होगा तो मैं खुद ही बता दूंगा आपको। देखिए addition of non metallic element, जैसे यहाँ पे आपने ऑब्जर्वेशन किया कि एम एन ओ टू था, ठीक है, एम एन ओ टू से हुआ क्या ऑब्जर्वेशन में सी एल टू ऐड हुआ, लेकिन दिक्कत क्या था कि कम, कम नॉन मेटल ऐड हुए, ठीक है, कम नॉन मेटल ऐड हुए तो इसका क्या होगा भैया, रिडक्शन, ठीक है, क्योंकि दो माइनस वाला है और ये कम वाला है। लेकिन हाइड्रोजन में क्या हुआ, आप ध्यान से देखो, अगर मैं बात करूं हाइड्रोजन के केस में तो यहाँ एच सी एल से क्या बन गया, आप ध्यान से देखिए, क्लोरीन। तो अगर बेटा ये एच सी एल से क्लोरीन बन जा रहा है तो आप खुद सोच कर बताइए क्या इसमें रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन नहीं हुआ? सारे बच्चे समझिए, इसमें रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन हुआ कि नहीं हुआ? तो एच सी एल किस में हो रहा है, ऑक्सीडाइज होकर क्लोरीन बन जा रहा है, बट एम एन ओ टू क्या हो रहा है, एम एन ओ टू क्या हो रहा है यहाँ पे, सारे बच्चे समझिए, एम एन ओ टू यहाँ पे क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है। क्यों रिड्यूस हो रहा है, सारे बच्चों को समझ में आ गया, क्योंकि यहाँ पे भैया ऑक्सीजन की अमाउंट क्वांटिटी क्या हो गई, कम हो गई, ठीक है। तो ये इतनी बातें अगर आप सभी बच्चों को समझ में आ गई हैं, so hopefully it will work. अब इसके हम लोग आगे आते हैं। देखिए बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, हम लोग सारे एग्जाम्पल्स तो वन बाय वन एक बार में नहीं समझ सकते हैं, बट ये सारे एग्जाम्पल्स के बाद एक टर्म्स आता है, effect of oxidation reaction in everyday life. देखिए दो ऐसी चीज़ें हैं जो ऑक्सीडेशन की वजह से इफेक्ट होती हैं और सच में नुकसान भी बहुत ज़्यादा करती हैं। एक है कोरोजन है, दूसरा है रेंसिडिटी। देखो कोरोजन तो शायद आप कह सकते हो अगर ना हो तो ना जाने कितने, अ, पिलर्स जो हैं वो बच जाएंगे, लेकिन उसी के वजह से तो हमें बहुत ज़्यादा एक्सपेंस करना पड़ता है, पेंटिंग वेंटिंग एंड ऑल। कोरोजन होता क्या है, अगर कोई भी मेटल धीरे धीरे खत्म होने लगे, ईटन अप ग्रेजुअली, किसके प्रेजेंस में, एयर मॉइस्चर में, और उनमें CHEMICAL REACTION होने लगे तो उसको हम लोग बोलते हैं क्या, corrosion. Rusting of iron metal भी एक एग्जाम्पल है कोरोजन का। आयरन आराम से बेचारा था, लेकिन एयर और मॉइस्चर के कॉन्टैक्ट में आने से इसमें ये सब आ गया। याद रखिएगा ये कमज़ोर बना देते हैं आयरन को, ये क्या करते हैं, आयरन को कमज़ोर बना देते हैं। तो यानी इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसको हम लोग क्या बोलेंगे भैया, कोरोजन। कोई पूछे कि इसको रोका कैसे, कैसे जा सकता है, तो मैं आपको खुद सजेशन दे रहा हूँ भैया, आप पेंट लगा दो, आप ग्रीसिंग कर दो, आप पेंट लगा सकते हो, आप ग्रीसिंग कर सकते हो, आप ऑयलिंग कर सकते हो, ठीक है, गैल्वनाइजेशन कर सकते हो। ये सारे टर्म्स मैंने पहले भी यूज़ किए हैं, पुराने वाले वीडियोज़ में मैंने सब कुछ यूज़ किया, तो आप ये सारी चीज़ समझिएगा। अब नेक्स्ट टर्म आता है हमारा रेंसिडिटी। देखो रेंसिडिटी का मतलब ये होता है ख़राब हो जाना, महक जाना, ठीक है। तो वो कैसे होता है, एरियल ऑक्सीडेशन अगर हो, ठीक है, फैट्स का या ऑयल्स का फूड में, तो उसके वजह से वो खाना ख़राब हो जाता है, उसकी स्मेल ख़राब होने लगती है, ठीक है। और वो अगर हम खा लेते हैं ना तो हो सकता है भैया वो, अ, हमारे हेल्थ को भी फूड पॉइजनिंग जैसी बीमारियां भी हो जाएं। तो उससे बचने के लिए हम क्या करते हैं, एंटीऑक्सीडेंट या तो मिला दें, ठीक है। एंटीऑक्सीडेंट जनरली देखो एक बी एच ए बताया जाता है हम लोगों को, ठीक है, और हम लोग को एक बी एच टी बताया जाता है। ये दो अच्छे एंटीऑक्सीडेंट हैं जिसकी वजह से खाना कुछ, अ, दि-, अ, कह सकते हो समय के लिए सही रह सकता है, उस पर, अ, रेंसिडिटी वाले इफेक्ट ना आए, उसके लिए हम ये एंटीऑक्सीडेंट ऐड कर सकते हैं।
या फैट और ऑयल को नाइट्रोजन गैस के अंदर हम रख दें तो भी हो सकता है बेटा आप उसको बचा सकते हो। या तो आप उनको एयर टाइट कंटेनर में रख दीजिए। देखिए अगर आप एयर टाइट कंटेनर में रखेंगे तब भी हो सकता है वो ख़राब ना हो, या तो रेफ्रिजरेटर में रख दीजिए तो भी हो सकता है वो खाना ख़राब ना हो, या तो लाइट वाइट से दूर रखिए तब भी हो सकता है वो खाना ख़राब ना हो। ऐसे बहुत सारे आपने सुने भी होंगे। तो बच्चों ये पूरा एक जो छोटा सा पॉइंट था ना, ये ओवरऑल मैंने कर दिया ख़त्म। होपफुली आप सभी बच्चों को ये चीज़ें समझ में आई होंगी। With the help of S Chand मैंने पूरी कोशिश की है आपको सारी चीज़ें समझाने की, और पहले ही आप स्टार्टिंग में देखिएगा वीडियोज़ में मैंने आपको बता दिया है कि कैसे आप अपने रेजोल्यूशन को सही करेंगे कि जो एक एक कंटेंट आपको प्रॉपर वे में दिखे। तो थैंक यू बच्चों, और प्लीज़ वीडियोज़ को शेयर ज़रूर कीजिएगा सो दैट मैं आपकी हेल्प कर सकूँ सारे।